सभी शिव भक्तों को ओम नमः शिवाय, श्री शिवाय नमस्ते। दर्शकों, कार्तिक का पावन महीना चल रहा है और कल यानी 20 नवंबर को somwar ki ashtami भी पड़ रही है। इस दिन किया गया उपाय कभी भी निष्फल नहीं जाता, क्योंकि यह दिन शिव और माता पार्वती के मिलन का दिन है और इस दिन किया गया उपाय कभी भी निष्फल नहीं जाता। आपको ये उपाय जरूर से करना चाहिए। अगर किसी माता के पीरियड्स की कोई समस्या है, सफ़ेद पानी की कोई समस्या है, गर्भाशय में कोई समस्या है या फिर बार बार मिसकैरेज हो जाता है, एक भी संतान अभी तक नहीं है, शादी को 10 साल हो चुके हैं, 20 साल हो चुके हैं, लेकिन अभी तक भी संतान का जो सुख है वह नहीं मिला है। और अगर आप किसी सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं या फिर शरीर में कोई बड़ी बीमारी आ गई है, कोई तकलीफ हो चुकी है, तो आपको ये उपाय जरूर से करना चाहिए। उपाय आपको कैसे करना है, चलिए आपको विस्तार से समझाते हैं। सबसे पहले दर्शकों, आपको लेना है 31 चावल के दाने। जो चावल के दाने हैं वह टूटे हुए नहीं होना चाहिए, पूरे खड़े चावल के दाने आपको लेने हैं। इस चीज़ का आपको विशेष तौर पे ध्यान रखना है। इसके बाद आपको लेना है 31 हरे मूंग। हरे मूंग भी आपको टूटे हुए नहीं लेना है, बिल्कुल गोल होना चाहिए और 31 हरे मूंग आपको गिन करके ले लेना है। इसके पश्चात आपको लेना है 31 बेलपत्र। जब आप बेलपत्र लेकर के आएँ तो बेलपत्र आप ध्यान रखें कि जो भी आपकी हाइट से ऊपर बेलपत्र हो उसी के ही बेलपत्र आपको लेकर के आना चाहिए। कटे फुटे बेलपत्र आपको नहीं लेना है, इस चीज़ का भी आपको विशेष तौर पे ध्यान रखना है। तीनों चीज़ें जब आप कंप्लीट तरीके से ले लेते हैं तो इस उपाय को आपको somwar ki ashtami के दिन सुबह के समय करना है, शाम के समय आपको ये उपाय नहीं करना है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। और जब ये तीनों चीज़ आप लेकर के आ जाते हैं तो सबसे पहले आपको क्या करना है, जो आपने 31 चावल के दाने लिए हैं उनको लेकर के आपको शिव जी के मंदिर चले जाना है। और शिव जी के मंदिर में जब आप प्रवेश करेंगे, जो मंदिर की चौखट होती है वहाँ पर आपको 31 चावल के दाने चढ़ा देना है। आप लेफ्ट साइड पर चढ़ा सकते हैं या फिर आप राइट साइड पर भी चढ़ा सकते हैं, वह आपकी इच्छा के ऊपर डिपेंड करता है। इसमें कोई ऐसी संशय वाली बात नहीं है। आपको कहीं पर भी चौखट पर 31 चावल के दाने को रख देना है और अपनी मनोकामना बोल लेनी है। जो भी आप कामना रखते हैं, चाहे आप पुत्र प्राप्ति के लिए ये उपाय कर रहे हैं, चाहे आप नौकरी के लिए कर रहे हैं या फिर कोई बीमारी के लिए कर रहे हैं, और उन चावल के दानों को आपको चौखट पर रखकर मंदिर में आगे प्रवेश कर जाना है। इसके पश्चात आपको क्या करना है, जो आपने 31 मूंग लिए हैं उन मूंग के दानों को आपको नंदी के पैर के यहाँ पर रख देना है। ध्यान आपको ये रखना है, जो नंदी भगवान विराजमान रहते हैं और उनका जो पैर एक तरफ से उठा हुआ होता है उस जगह पर आपको 31 मूंग के दाने रखने हैं।
और आपको अपनी मनोकामना बोल लेनी है। मनोकामना जहाँ पर आप चावल के दाने रखते हैं वहाँ पर भी बोलनी है और इसके बाद में जहाँ पर आप मूंग के दाने चढ़ा रहे हैं नंदी भगवान के पैर के यहाँ पर, तो वहाँ पर भी आपको अपनी मनोकामना वही बोलनी है। इसके पश्चात आपको क्या करना है, जो आपने 31 बेलपत्र लिए हैं उन पर आपको लाल चंदन और पीला चंदन लगा लेना है। आप घर पर भी लगाकर लेकर जा सकती हैं या फिर आप मंदिर में भी लगाकर उन बेलपत्र को शिव जी के ऊपर चढ़ा सकती हैं। इसके बाद जब आप लाल चंदन और पीला चंदन लगा लेती हैं तो आपको एक एक करके शिव जी के शिवलिंग के ऊपर उन बेलपत्रों को चढ़ा देना है। आप चाहें तो ओम नमः शिवाय का जाप कर सकती हैं, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप कर सकती हैं या फिर पंचाक्षर षडाक्षर मंत्र बोलकर एक एक करके आपको शिवलिंग के ऊपर उन बेलपत्र को चढ़ा देना है। और जब आप ये बेलपत्र शिवलिंग के ऊपर चढ़ा देती हैं तो वहाँ पर आपको शिव जी से अपनी मनोकामना बोल लेनी है, जिसके लिए भी आप उपाय कर रही हैं, चाहे आप पुत्र प्राप्ति के लिए उपाय कर रही हैं या फिर किसी नौकरी के लिए उपाय कर रहे हैं या फिर किसी बड़ी बीमारी के लिए उपाय कर रहे हैं। अगर दर्शकों आप ये उपाय somwar ki ashtami के दिन करते हैं, क्योंकि ये जो दिन है बहुत ही शुभ होता है और somwar ki ashtami का दिन शिव और माता पार्वती के मिलन का दिन होता है, इसलिए इस दिन किया गया उपाय कभी भी निष्फल नहीं जाता। और आप जब ये उपाय कर लेते हैं तो 3 महीने के अंदर आपकी जो मनोकामना है वह जरूर से पूर्ण होगी। तो दर्शकों आपको ये उपाय कैसा लगा आप हमें कमेंट में जरूर लिखें। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।